सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में HICOPE Tablet के बारे में जानेंगे, जो कि Hicope-25 Tablet के नाम से मार्केट में आपको ये ईज़िली किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पे आसानी से मिल जाता है। चलिए बात करते हैं ये किस कंपनी द्वारा बनता है। तो देखिए, ये life star pharma private limited company द्वारा ये बनता है। जिस इस HICOPE-25 का कंपोजिशन पे नज़र डालें तो देखिए, इसमें each film coated tablet contents दिया हुआ है। Hydroxyzine हाइड्रोक्लोराइड इसमें 25 mg डाला गया है। साथ में ही इस पे कंपनी द्वारा वार्निंग भी दी गई है शेड्यूल एच ड्रग की, यानी कि इसको यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इस HICOPE-25 Tablet के फ़ायदे के बारे में। तो देखिए, ये एक एंटी एलर्जिक ड्रग होता है जो कि कई जगहों पे इसका इस्तेमाल होता है। जैसे कि मान लीजिए कि अभी बरसात का मौसम चल रहा है और अक्सर सभी घरों में देखा जा रहा है कि वो लोग सर्दी ज़ुकाम से काफ़ी परेशान हैं, तो उन कंडीशन में HICOPE-25 Tablet का रिस्पॉन्स एक्सलेंट है। अगर आपके नाकों से पानी आता हो या आपको बहुत ज़्यादा छींक आती हो या आपके गले में खराश होती हो या सर्दी की वजह से आंखों से पानी आना या फिर कानों से पानी आना, तो इन कंडीशन में देखा जाता है HICOPE-25 Tablet का बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। यानी कि इन तरह की समस्याएं 2-3 खुराक में इसके ठीक हो जाता है। और भी जगह इसका यूज है, जैसे कि अगर मान लीजिए कि अगर आपको एलर्जी वाली खांसी है, यानी कि सूखी खांसी है और बहुत ज़्यादा आपको खांसी आ रही है, तो उन कंडीशन में अगर आप इसे कफ सिरप के साथ इस्तेमाल करते हैं तो 2-3-4 खुराक में आपकी कितनी भी ज़्यादा खांसी आती हो बिल्कुल ठीक हो जाता है। और भी जगह इसका यूज है, जैसे कि अगर आपको दांत खाज खुजली या दिनाय की शिकायत है और दांत खाज खुजली होने के बाद आपके बॉडी पे लाल लाल रेशेस आ जा, जा, आ जा रहे हैं या छोटे छोटे दाने निकल आ रहे हैं या लाल लाल चकत्ते पड़ जा रहे हैं और उसमें खुजलाहट बहुत ज़्यादा हो रही है, तो उन कंडीशन में भी HICOPE-25 Tablet का इस, इस्तेमाल किया जाता है। ये स्किन से संबंधित किसी तरह के एलर्जी को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। और भी जगह इसका इस्तेमाल है, जैसे कि मान लीजिए कि कोई आप ड्रग ले रहे हैं और उस ड्रग से आपको रिएक्शन हो जा रहा है, तो उन कंडीशन में भी HICOPE-25 Tablet का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, इस HICOPE 20 Tablet को जब दवा रिएक्शन कर देती है तो उसके बाद इस टेबलेट को दिया जाता है। जैसे कि इसके साथ बेटनेशाल टेबलेट भी साथ में जोड़ा जाता है, जिससे हमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। या मान लीजिए कि आपको दवा रिएक्शन नहीं की है और आपको डर लग रहा है कि ये दवा रिएक्शन कर देगी, तो उन कंडीशन में भी HICOPE-25 Tablet को साथ में जोड़ के दिया जाता है। अगर किसी भी दवा से अगर आपको रिएक्शन होने की संभावना होती है तो ये दवा जो है HICOPE, HICOPE-25 ये रिएक्शन होने नहीं देता, यानी कि एलर्जी होने नहीं देता और हमें उस दवा से लाभ मिल जाता है और हम रिएक्शन से बच जाते हैं। तो ये था HICOPE-25 Tablet के यूजेस के बारे में। चलिए अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। देखिए इस HICOPE-25 जो टेबलेट ये है ये एडल्ट के लिए आता है, यानी कि बड़े लोगों में चलता है। इसे एक एक गोली सुबह शाम भी ले सकते हैं अगर ज़्यादा समस्या हो। अगर हल्की फुल्की समस्या हो तो आप रात में सोने के टाइम एक टेबलेट इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहीं बात करें इसके डोज साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो देखिए इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन इस टेबलेट को लेने से निद्रा की समस्या होती है, यानी कि नींद बहुत ज़्यादा आती है, कुछ लोगों में देखा गया है, या सुस्तीपन बना रहना या फिर चक्कर आना, तो इस तरह के कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। और पैक को खोलकर हम दिखा देते हैं कि इसमें का रखा हुआ टेबलेट आपको किस तरह से देखने को मिलता है। तो देखिए इसमें का जो ये टेबलेट इस तरह से ब्लैक कलर की स्ट्रिप में आता है और ये टेन टेबलेट की एक स्ट्रिप होती है। तो ये था HICOPE-25 Tablet के बारे में सब कुछ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो इस टेबलेट को लेकर तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में आके। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।